हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करते हो अच्छे होंगे। तो जी चलिए शुरू करते हैं अपना आज का व्लॉग। मॉर्निंग का टाइम हो चुका है, रक्षित स्कूल जा चुका है और रक्षित के पापा भी चले गए हैं। तो आज मैं नहीं गई थी रक्षित को छोड़ने के लिए। रक्षित के पापा अपना नाश्ता पानी करके रक्षित को लेके चले गए थे। उन्होंने बोला कि मैं जाते जाते रक्षित को छोड़ जाऊँगा। तो ये था कि उन्हें अपना काम भी संभालना था और फिर मेरा भी एक काम यहाँ पे कम हो गया कि रक्षित को वो लेके चले गए हैं। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि तो जी जैसे कि आप लोगों ने देखा कि मैंने चाय के बर्तन अभी बिस्तर से उठाए हैं। तो ये यहाँ पे ये रीज़न था कि मैंने और रक्षित के पापा ने यहीं पे चाय पी थी। उन्होंने यहीं पे ही अपना मतलब जो वो मैंने ड्राई फ्रूट्स का बना रखा था वो खाया था और मैंने चाय के साथ मट्ठी खाई थी। तो बस उसके बाद फिर मैं कंबल वगैरह समेटने लग गई थी। रक्षित को भी मैंने नहला के यहीं पे कपड़े वगैरह उसके आ, मतलब पहनाए थे उसको। तो ये था कि मैं अब फटाफट अपने काम पे लग जाती हूँ, क्योंकि देखो कितनी भी कोशिश कर लो, जब तक बच्चे और हस्बैंड घर से मतलब अपने अपने काम पे नहीं चले जाते हैं तब तक घर का कोई भी काम वाइफ से या फिर एक माँ से नहीं हो पाता है। क्योंकि देखो बच्चा रहता है तो भी वो बहुत परेशान करता है इधर से उधर, और उससे भी ज़्यादा परेशान करते हैं पतिदेव। कभी उनको कुछ चाहिए होता है, कभी उनको कुछ चाहिए होता है। और मेरा तो जी कुछ ऐसा है कि अगर रक्षित के पापा और रक्षित एक साथ में दोनों एक साथ मतलब अंदर रूम में है तो मेरे को मिनट मिनट में आवाज़ें लगाई जाती है, देखना है इसको क्या कर रहा है, देखना है इसको, ये हो गया, देखना है इसको। तो मैं थोड़ी उस टाइम पे परेशान हो जाती हूँ। तो बस कंबल वगैरह मेरे फोल्ड यहाँ पे हो गए थे और तो बस अब मैं चादर वगैरह अपनी आज झाड़ दूंगी, क्योंकि मैंने कल भी नहीं झाड़े थी, डायरेक्ट ऐसे ही बिछा दी थी इसको जैसे तकिए वगैरह सही करके। तो आज मैं सोच रही हूँ इसको निकाल के अच्छे से झाड़ के तब बिछाऊँ। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं इसके नीचे डबल बेडशीट बिल्कुल नहीं बिछाती हूँ। काफ़ी लोगों को मैंने देखा है कि भाई डबल एक नीचे कॉटन की बेडशीट बिछाते हैं, फिर ऊपर ऊपर से मतलब ये वाली बेडशीट बिछाते हैं डबल डबल, पर मुझे ये ऐसे सिंगल ही अच्छी लगती है तो मैं सिंगल ही इसको बिछाती हूँ, काफ़ी अच्छी लगती है और मतलब गर्म भी जल्दी हो जाते हैं मतलब कंबल में जब हम सोते हैं। तो बस यही था। और आज मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि भाई आ, कुछ आप लोगों से शेयर करूं, कुछ बनाऊं, कुछ मतलब बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सी डिश है। तो काफ़ी दिनों से सोच रही थी, बस हो नहीं पा रहा था, तो आज हुआ है। बस आप लोगों से शेयर करूँगी एक यूनिक रेसिपी जो कि शायद मैं अपने घर में पहली बार बनाऊंगी और काफ़ी अच्छी है, रक्षित के पापा को काफ़ी पसंद है। तो बस यही था। तो जी उसके तो मैं अभी फटाफट से अपना कर लेती हूँ काम और उसके बाद मिलते हैं। तो जी अब मैं आ गई हूँ किचन में और आने के बाद कर रही हूँ अपनी सब्जी की तैयारी। तो यहाँ पे सेव ले ली है मैंने, सेव यानी कि आप लोग समझ गए होंगे, सेव जो नमकीन होती है उससे जो सब्जी बनती है वो मैं बनाने जा रही हूँ। तो जी फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा कि मैंने प्याज अपने काट लिए, तीन से चार प्याज काटे थे और तीन से चार ही मैंने यहाँ पे टमाटर काटे हैं और छोटी सी अदरक ली है, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ ली है। इनको मैं मतलब कस लूँगी कद्दूकस में तो अलग ही टेस्ट आएगा। वैसे तो आप लोग कूट के भी डाल सकते हैं, अगर कूट नहीं सकते हैं तो काट के भी डाल सकते हैं, बट अगर हम कस लेते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पे पहले सोच रही हूँ कि मैं अपना जो मेरा चॉपिंग का काम है उसको कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद चढ़ाती हूँ। तो बस यही था। और यहाँ पे मैंने अभी तेल गरम कर लिया है, जीरा डाल लिया है, अब इसमें मैं डालूंगी पहले मिर्ची। तो मिर्ची भी काफ़ी अच्छा ऐसे टेस्ट होती है और काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है ऐसे।
तो जी बस मिर्चियाँ मेरी फ्राई हो गई थी, उसके बाद मैंने डाल दिए थे इसमें प्याज। प्याज को भूनूँगी काफ़ी अच्छे से और काफ़ी और काफ़ी हद तक ब्राउन करूँगी मैं इनको, यानी कि हमें अच्छे से पकाने हैं प्याज को। उसके बाद हमें जो है अपना पेस्ट डालना है। तो यहाँ पे मैं वेट कर रही हूँ कि जल्दी से ये पक जाए और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दिया है और उसके बाद फिर इसको अच्छे से पकाऊँगी और फिर इसमें अपना लहसुन डाल दूँगी। तो ये था कि अब ये अच्छे से पक जाएगा, ये कच्चा कच्चा नहीं रहेगा। और टमाटर हमें बाद में ऐड करना है। तो ये मैंने ना कटोरी में एक ले लिया है, लाल मिर्ची ले ली है, हल्दी ले ली है और नमक ले लिए है। तो यहाँ पे जो धनिया पाउडर होता है वो मेरे पास नहीं था, अगर आप लोगों के पास अवेलेबल है तो अवश्य डालिएगा, यानी कि बहुत ही ज़रूरी रहता है डालना, पर नहीं था तो फिर मैंने नहीं डाला है और मैं लेके भी नहीं आई थी। तो बस ये भुन गए हैं, देखिए काफ़ी अच्छे से भुन गए हैं लहसुन प्याज वगैरह हमारे। तो उसके बाद मैंने अपना मसाला डाल दिया है यहाँ पे और उसके बाद फिर अब इसको भूनूंगी काफ़ी देर तक और फिर उसके बाद डालूंगी इसमें मैं टमाटर। तो भून लेते हैं इसको पहले अच्छे से, क्योंकि मसाले वगैरह हमारे पक जाए और ये थोड़ा सा तेल वगैरह अपना छोड़ दे तब तक वेट करते हैं, बाकी के काम निपटा लेते हैं अपने तब तक। तो देखिए कितने अच्छे से ये पकने लग गया है इधर और अभी धीरे धीरे जो ऑयल है मसाले अपना वो छोड़ देंगे और उसके बाद फिर हम करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने कुछ ज़्यादा तेज़ पत्ते वगैरह इसमें इस्तेमाल नहीं किए हैं, बिल्कुल सादा सिंपल बनी है। और ये एक तरह से दूध वाली भी बनती है, वो भी मैं आप लोगों से कभी शेयर करूँगी। तो यहाँ पे मैंने टमाटर डाल दिए हैं और अब मैं इसको ढक दूँगी, क्योंकि टमाटर काफ़ी मतलब पकेंगे तो ये है कि थोड़ा टाइम लगेगा, बस यही था। और जो टमाटर प्याज की प्लेट थी मैंने वही ढक दी है यहाँ पे अभी फ़िलहाल। तो देखिए ये पकने लग गया है, पक भी चुका है काफ़ी हद तक। तो बस इसमें अभी थोड़ा सा पानी वगैरह ऐड करके इसको फिर से छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। देखिए यहाँ पे मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है इतना, क्योंकि अभी इसमें सेव भी जाएगी जब तक मैं अपने बाकी के काम निपटा लेती हूँ। क्योंकि ये रहता है कि अभी समथिंग नौ बजे का टाइम, नौ बजे रक्षित गया था तो अभी समथिंग दस बजे का टाइम हो रहा होगा। तो ये था कि भाई अपना फटाफट काम निपटा लेती हूँ जब तक रक्षित आएगा। मैक्सिमम मेरा अभी झाड़ू लग चुका है तो, और सब्जी भी देखिए बन चुकी है। तो ये था कि मेरा सिर्फ पोछा लगाना रहता है, फटाफट काम कर लेते हैं। कपड़े वगैरह मैंने धुले नहीं थे आज। तो देखिए ये बन चुकी है सब्जी, कुछ ऐसा लुक था। अब मैं इसमें धनिया डाल देती हूँ। बहुत ही ईजी एंड क्विक रेसिपी है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैं सोच रही थी कि भाई किस चीज़ के साथ खाया जाए, तो वो मैं रक्षित से पापा के पूछ के तब बनाऊंगी। तो वो अभी आए नहीं है और मैं लगाने लग गई थी अपना पोछा फिलहाल। तो ये था कि पोछा लगा के अपना फटाफट फ्री हो जाती हूँ, क्योंकि फिर रक्षित आ जाएगा तो उसके आने के बाद देखो हो भी नहीं पाता है, क्योंकि बच्चा इधर उधर घूमता है। तो बस ये है कि अपना उससे आने से पहले ही मैं अपना पोछा वगैरह निपटा लेती हूँ। तो अभी समथिंग टाइम हो रहा होगा साढ़े ग्यारह के आसपास का। मुझे काम करते करते काफ़ी देर हो गई थी आज, क्योंकि फिर बैठे हुए थे तो बहन जी आई हुई थी, तो ऐसी बातें चल रही थी। तो ये था कि बस अपना थोड़ा लेट ही सही, पर उतना भी लेट नहीं कि भाई हाँ, क्योंकि हम लंच आप लोगों को पता है कि तकरीबन दिन में ही करते हैं एक बजे के आसपास, तो ये था कि बन जाएगा, काम कुछ ज़्यादा था नहीं। तो यहाँ पे मैं चावल धुल रही हूँ क्योंकि मुझे सेव की सब्जी के साथ चावल खाने का मतलब अपने आप से ही मन हुआ कि शायद इसके साथ चावल काफ़ी अच्छे लगेंगे, तो मैंने अपने लिए चढ़ा लिए हैं। अगर रक्षित के पापा खाएंगे तो ठीक है और नहीं तो फिर देखते हैं, उनके लिए बाजरे की रोटी बनेगी। और बाजरे की रोटी वैसे मैं भी खाऊंगी, तो ये था कि हाँ थोड़े से स्वाद अनुसार बना लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने हक्का नूडल्स भी निकाल दी थी, डब्बे में से बाहर रख दी थी। मेरा ये था कि अगर तीन चार बजे अगर भूख लगती है रक्षित को या फिर मुझे या फिर रक्षित के पापा को, तो ये था कि हम हक्का नूडल्स वगैरह बना के अपना खा लेंगे। तो बस ये फ्रेंड्स, और ये वाला कुकर ना काफ़ी दिनों से बेड में रखा हुआ था, फिर ये हो गया कि यूज़ नहीं हो रहा था ये, तो इसमें ना रखे रखे जैसे निशान हो गए थे, बस मैं उन्हीं को साफ़ करने की कोशिश कर तो जी दो तीन बार मैं उसको धुल चुकी हूँ, फिर भी वो अच्छे से साफ़ नहीं हो रहा है कुकर का, पर वो धीरे धीरे हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं पानी गर्म कर रही थी कुछ तो आटे के लिए, क्योंकि ना आजरे का बाटा आजरे का आटा जो, आजरे का कह रही सॉरी, बाजरे का आटा जो है ना वो गर्म पानी में बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे हुआ क्या कि यहाँ पे थोड़ा सा ना सब्जी में नमक हो गया है, यानी कि ज़्यादा नहीं हुआ है बट हल्का सा जो हम मतलब डेली खाते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है। तो मैं आटे में नहीं डालूंगी, तो वहीं पर वो टेस्ट हमारा कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये था कि बस अपना पानी मैंने उस पर रख दिया है और अपना कटोरी में थोड़ा सा ले लिया है, क्योंकि रोटियां कम ही बनेंगी, मैंने चावल भी बनाए हैं। और तो चढ़ा दिया है मैंने अपना तवा और आ गए थे रक्षित के पापा। अभी समथिंग बारह बजे का टाइम हो रहा होगा, तो जल्दी ही ले आए थे वो रक्षित को, क्योंकि वो वापस आ रहे थे, तो ये था कि रक्षित को मैं लेके चलता हूँ। और यहाँ पे मैंने पीने का पानी भी भर के रख दिया है गर्म, और रक्षित के पापा अपनी दवाई ले रहे हैं फ़िलहाल, तो मैंने कहा आप ले लो, वैसे अभी वो ठंडे पानी में ही ले रहे हैं, पर मैंने गर्म भी भर के रख दिया है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने अपनी एक रोटी बना दी थी, पहली रोटी गाय माता के लिए, और रक्षित के पापा को लगी हुई थी भूख, तो मैं उनके साथ साथ उनकी थाली भी लगा दूंगी यहाँ पे। तो सब्जी डाल रही हूँ और थोड़ा सा गुड़ रख दूंगी, रोटी रख दूंगी और अचार हो जाएगा और लस्सी हो जाएगी। तो काफ़ी अच्छा टेस्ट बैठने वाला है। और रक्षित के पापा को वेट नहीं होता है, अगर वो घर पे हैं और खाना अगर बन रहा है तो उनको बिल्कुल गरम गरम चाहिए होता है। तो इसमें मैंने अपने मिर्ची का अचार रखा हुआ है, ये थोड़ा सा टाइट खुलता है, तो बस मैंने इसको स्लिप पे इसलिए धपधपाया और ये खुल गया। तो जी फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को चैनल पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो तो जी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़। आप लोगों का आप लोगों का सपोर्ट चाहिए मुझे। तो बस अब रोटी बना ले। तो जी पहले रक्षित के पापा खा लेते हैं, उन्होंने लड्डू को भी खिला दी थी, तो ये था कि फिर उसके बाद मैं अपना खाऊंगी। और साथ के साथ में ये जो अपना आलतू फालतू का सामान इधर रखा हुआ था उसको साइड कर देती हूँ, क्योंकि है ना फिर मेरे को भरा भरा दिखता है तो ना ये हो जाता है पता नहीं मतलब कहाँ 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 से मतलब कैसे क्या हो गया। हम तो साथ के साथ अपना ऑर्गेनाइज कर देती हूँ। तो ये रहता है कि हाँ झूठे वाले झूठे में चले गए हैं धोने के लिए, और जो साइड में होने वाले हैं वो साइड में हो गए हैं। तो बस ये था, और तो कर लेते हैं अपना मैनेज जैसा भी होता है काम को। तो देखिए ये थी मेरी थाली, चावल, एक रोटी और सब्जी और अचार और लस्सी। तो जी ये मैंने लंच वगैरह अपना कर लिया था और अभी हो गया है शाम का टाइम, यानी कि अभी बजे हैं लगभग चार के आसपास का टाइम है। और मैंने नहा धो लिया था, उसके बाद अपना फ्री हो गई थी बिल्कुल। और मैं आज सो भी गई थी फ्रेंड, काफ़ी अच्छी नींद ली है मैंने और रक्षित ने।
काफ़ी हद तक, क्योंकि हम रात को लेट हो जाते हैं तो सुबह फिर उठना पड़ता है, तो ये हो जाता है कि भाई अपना दिन में नींद पूरी कर लो। तो बस यही था। उसके बाद मैंने यहाँ पे बिस्किट रख दिए थे डब्बे में, फिर मुझे याद आया कि चीनी का डब्बा जो है वो खाली हो रहा है, तो बस फिर मैंने इसमें रक्षित की मैगी और बिस्किट वगैरह लेके आए थे आज रक्षित के पापा, क्योंकि रक्षित बिस्किट खाता है। तो ये हमें ये रहता है कि भाई बच्चा नहीं पता कब मांग लेता है, और वो मेरे साथ लगभग ग्यारह बजे के आसपास तक जगता है रात को, तो वो कभी भी बोल देता है मेरे को नौ बजे दस बजे कि मम्मी मुझे बिस्किट खाना है। और अगर घर में बिस्किट नहीं होते हैं तो फिर ये हो जाता है कि भाई मैं उसको क्या खिलाऊं। तो जी फ्रेंड्स अभी और ये चावल, मुझे थोड़ी सी भूख लगी थी यहाँ पे, तो मैंने कहा हम लोग चावल फ्राई कर लेते हैं, चावल खाएंगे मम्मी बेटा, क्योंकि नूडल्स बनाने का प्लान जो मेरा था दिन में कि भाई मैं नूडल्स बनाने वाली हूँ, हक्का नूडल्स जो मैंने बोला था आप लोगों को कि मैंने निकाली हैं, तो बस यही था कि उसके लिए मेरे पास शिमला मिर्ची वगैरह नहीं थी और उसके बिना वो अच्छी नहीं बनती हैं। तो बस मैंने कहा अभी नमकीन चावल फ्राई कर लेते हैं, चावल बचे भी हैं तो ये भी यूज़ हो जाएंगे और हमारी जो भूख है मिनी साइज़ की वो भी हमारी ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई वगैरह अपनी चढ़ा ली है और उसके बाद अभी तेल डाल दूंगी। और जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा पहले भी भाई चावल मैं बिल्कुल सादा तरीके से छोंकती हूँ, तो मिर्ची भी मैंने यहाँ पे नहीं काटी है, ये काफ़ी अच्छी नूडल्स है, तो इसके लिए मैं कल शिमला मिर्ची या तो रक्षित के पापा से मंगवा लूँगी जब वो रक्षित को स्कूल छोड़ने जाएंगे या लेने जाएंगे, तो कल आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी हक्का नूडल्स की रेसिपी में। तो बस यही था। और उसके बाद फिर मैं अब अपना प्याज वगैरह डाल के चावल अच्छे से छोंक लेती हूँ, ताकि क्योंकि ना ये होता है अगर देखो बच्चा भूख लगती है रक्षित को तो रोटी खाता नहीं है, जैसे कि आप लोगों को पता है, मैंने आप लोगों को बता रख बताया है पहले भी व्लॉग में कि वो उसको रोटी से थोड़ी प्रॉब्लम है, गेहूँ की रोटी से, बाकी वो खा लेता है, पराठा खा लेता है और तो बाजरे की रोटी खा लेता है। बट ये होता है कि देखो हर टाइम हम बच्चे को पराठा नहीं दे सकते, हर टाइम हम उसको मैगी नहीं खिला सकते और हर टाइम पे देखो बिस्किट भी नहीं खिला सकते, तो थोड़ा बहुत टेस्ट जो है बच्चे का वो चेंज करने की हमें कोशिश करनी चाहिए, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं कह रही मैं। तो बस मेरा ये रहता है कि कुछ ना कुछ चाहे वो थोड़ा सा खाए बट वो खा ले, तो यही था। और अब मैं फ़िलहाल अपना कूड़ा जो है वो फेंक के आती हूँ, उसके बाद अपने जो चावल की तैयारी है वो मैं करती हूँ। तो यहाँ पे जो था ये गाय की रोटी रखी हुई थी, गाय आज आई नहीं है हमारे इधर, तो यहीं पे रखी हुई है, जब भी आएगी तब देखते हैं। तो यही था। और उसके बाद देखिए मेरा प्याज मसाले का जो था, टमाटर प्याज का मसाला वो भुन चुका था। उसके बाद मैंने अब इसमें डाल दी है चावल और अपने हाथों को मैं थोड़ा सा धो लूँगी, क्योंकि मैंने जो है ना चावल अपने हाथों से मैश करके तब हल्के से डाले हैं, तो ईजी हो जाते हैं कि मसाला उनमें अच्छे से मिल जाए। तो बस यही था। और दही रखी है हमारे फ्रिज में, वो मैं गरम गरम चावल लूँगी और गरम गरम पे थोड़ी सी दही डालूँगी, तो उनका जो आ, मतलब टेम्परेचर है वो दोनों का लेवल में हो जाएगा, तो रक्षित को ज़्यादा ठंडी भी नहीं लगेगी। और मुझे पहले याद नहीं रहा कि भाई मैं वो कर दूँ या फिर जैसे भाई ये बाहर निकाल। तो जी फ्रेंड्स यहाँ पे मैं थोड़ी सी कोशिश कर रही हूँ अपना टाइम बचाने की, क्योंकि देखिए चावल मेरे बन चुके हैं, मैंने कहा थोड़े से ठंडे हो जाएं जब तक मैं अपना आटा लगा के जो है वो रख देती हूँ, क्योंकि देखिए रोटियाँ तो बनेंगी ही, शाम को सब्जी जो भी होगी वो मैं रक्षित से पापा से रक्षित के पापा से पूछ के तब अपना कुछ मतलब बाद में बना लूँगी। और तब तक का ये था कि मेरे को थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा अपना मैं ब्लॉग वगैरह जो है भाई आप लोगों को जैसे पता है कि भाई वो मैं अपना सेट कर लूँगी और तब तक फिर मैंने कहा इतने पे ही मैं एंड कर दूँगी। तो जी आज का व्लॉग मेरा रहेगा इतना ही। अब तो फ़िलहाल मैं अपना आटा लगा लेती हूँ फटाफट। और तो देखिए लग गया है, गर्म पानी में आटा कुछ अच्छा ही लगता है। और तो मैं तो कह रही हूँ कि भाई गर्म पानी के लिए आप बिल्कुल भी आलस ना करें कि भाई आटे के लिए गर्म पानी करना पड़ेगा या फिर जो भी है, तो उसी लिए कि भाई गर्म पानी का आटा बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही अच्छी रोटियाँ आती हैं उसमें। तो जी यहाँ पे मैं डाल रही हूँ अपने चावल, क्योंकि हम पहले खा लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या बनेगा खाने में और क्या नहीं। तो बस यहाँ पे मैंने थोड़े से चावल डाली, थोड़े से बच गए थे, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़े से बचे थे। तो ये मैंने अभी उसी में ही छोड़ दिए हैं। और तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी दही इनके ऊपर डाल लेती हूँ, क्योंकि रक्षित जो है वो दही के साथ ही खाएगा और मैं थोड़ा सूखे भी खा लेती हूँ वैसे दही के साथ भी। बाकी देखते हैं रक्षित के पापा खाएंगे कि नहीं। तो जी फ्रेंड्स आज का व्लॉग इतना ही, मिलते हैं कल एक और नए व्लॉग के।